हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएँगे Tea Time cake. इसी cake को आइसिंग करके हम बर्थडे या अदर सेलिब्रेशन में यूज करते हैं। मैं इसे ओटीजी में बना रही हूँ 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे 35 मिनट्स के लिए हम रखेंगे लोअर रोड्स पर। लेकिन cake प्रिपरेशन से पहले हम ओटीजी को 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लेंगे। अगर आप इसे गैस पर बनाना चाहें तो इस प्रोसेस का वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ओटीजी को मैंने प्री हीट के लिए रख दिया है। अब सबसे पहले हम ये जो हमने cake टीन लिया है इसको तैयार करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम cake टीन पे अच्छे से ऑयल ग्रीस करेंगे। ऑयल हमें चारों तरफ से अच्छे से ग्रीस करना है। ये देखिए, ये ऑयल अच्छे से ग्रीस हो गया है। अब मैं इसके ऊपर डालूँगी एक चम्मच maida. इसके अंदर हमें हाथ नहीं लगाना है। इस तरह से इसको हिलाते हुए चारों तरफ maida डस्ट करेंगे। इस तरह से हम इसको घुमाते जाएँगे। चारों तरफ अच्छे से maida लग जाना चाहिए। ये देखिए, इसमें maida चारों तरफ अच्छे से लग गया है। ये बहुत अच्छे से डस्ट हो गया है। अब हम इसको साइड में रखेंगे और cake का बैटर तैयार करेंगे। cake का बैटर बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक बाउल लूँगी, उसमें डालूँगी हाफ कप ऑयल। अब इसी सेम क्वांटिटी में हम इसमें डालेंगे powdered sugar half cup. Oil को और powder sugar को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसी में सेम क्वांटिटी में मैं डालूँगी दही। दही को मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। इसको भी साथ में अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसके ऊपर रखूँगी एक छन्नी इस तरह से। इसके ऊपर मैं डालूँगी एक कप maida. Maida मैंने एक कप लिया है। अब इसी मैदे के ऊपर मैं डालूँगी हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। ये वही खाने वाला सोडा है जो हम रोज काम में लेते हैं। और साथ में मिलाऊँगी एक टीस्पून बेकिंग Powder. अब इसको इस तरह से लगातार मिलाते हुए छानेंगे, जिससे बेकिंग Powder, सोडा और maida सब अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। ये देखिए, इसको मैंने छान लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से एक ही दिशा में घुमाते जाना है हमें और इसको मिक्स करते चलना है। ये देखिए, मिक्स हो गया है, लेकिन अभी ये थोड़ा सा थिक है। तो अब मैं इसमें मिलाऊँगी थोड़ा थोड़ा करके दूध। दूध हमें ज्यादा नहीं एक साथ डालना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है।
इसको हमें इसी तरह एक ही डायरेक्शन में घुमाना है, इसमें कोई लम्स नहीं होना चाहिए, एकदम स्मूथ बैटर हमें चाहिए होगा। ये देखिए बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसमें मैं मिलाऊँगी थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें मैं मिला रही हूँ थोड़ा सा पाइनएप्पल का एसेंस। आप कोई भी एसेंस यूज कर सकते हैं, जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो। इसको भी बैटर में अच्छे से मिक्स करेंगे। ये एकदम स्मूथ बैटर बनके तैयार हो गया है। अब लास्ट में इसमें मैं मिलाऊँगी विनेगर। ये एक टेबल स्पून विनेगर मैंने लिया है। विनेगर को हमें बिल्कुल लास्ट में डालना है, जब हमारा cake टीन रेडी हो और ओटीजी भी प्रीहीट हो गया हो। हमारा ओटीजी भी प्रीहीट हो गया है और cake टीन भी रेडी है। तो अब हम इसको ट्रांसफर कर लेते हैं cake टीन में। ये देखिए, बैटर को मैंने cake टीन में डाल दिया है। अब इसको इस तरह से हम थोड़ा सा टैप करेंगे ताकि इसके अंदर अगर कुछ बबल्स होंगे तो वो नहीं रहेंगे। इसमें जितने भी एयर बबल्स होते हैं टैप करने से वो सब निकल जाते हैं। ओटीजी प्रीहीट हो गया है। अब मैं इस cake टीन को ओटीजी में रखूंगी, लेकिन ध्यान रहे इसमें हमने जो बैटर भरा है, ये जितना भी हमारा टीन है उसका हाफ क्वांटिटी में बैटर होना चाहिए। ये देखिए, cake को मैंने निकाल लिया है, इसको आधा घंटा हो गया है। अब मैं इसको टूथपिक से चेक कर लेती हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल क्लीन है, मतलब ये पक गया है। अब हम इसको आधा घंटा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, उसके बाद इसको कट करेंगे। लगभग आधा घंटा हो गया है और cake ठंडा भी हो गया है। अब हम इसको अनमोल्ड कर लेते हैं। इसके लिए इस तरह से एक प्लेट को उल्टा रखेंगे cake के ऊपर और इसके ऊपर से थोड़ा सा टैप करेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। ये देखिए, इसको मैंने प्लेट में निकाल लिया है। इसमें बहुत ही अच्छा स्पंज लग रहा है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये कट हो रहा है। ये देखिए, इसमें स्पंज दिख रहा है आपको। ये बहुत ही सॉफ्ट बना है और स्पंजी बना है। cake को बनने के बाद हम ठंडा इसलिए करते हैं ताकि अनमोल्ड करते टाइम ये टूटे नहीं। होपफुली आपको ये रेसिपी जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में अपने व्यू शेयर करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो अब चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.